Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा अगर हम यहाँ पे बात करते हैं हमारे DU की और IP के इंटरनल कोटा की, कि DU और IP में जो इंटरनल कोटा होता है उसके अंदर अगर हमें एडमिशन लेना हो तो हम कितने स्कोर तक DU और IP में जो दिल्ली के दोनों कॉलेजेस हैं इंटरनल कोटा हमें मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ पे दो तीन कॉलेजेस हैं मेन में। 2020 की अगर हम बात करते हैं तो तो सबसे पहले यहाँ पर हमारा जो सबसे फेमस कॉलेज है उसी की बात कर लेते हैं, जिसको हम मौलाना आज़ाद के नाम से जानते हैं। maids का जो कॉलेज है, मौलाना आज़ाद जो डेंटल साइंसेज कॉलेज है इंस्टीट्यूट, उसकी अगर हम बात करते हैं बेटा। और फिर दूसरा हमारे पास होगा ESIC, sorry IP university, IP ESIC का एक हम सेपरेट वीडियो बना देंगे। तो मौलाना आज़ाद डेंटल कॉलेज की अगर आप बात करते हैं और आपके पास कोटा जो है वो DU की अगर हम बात, DU कॉलेज है तो DU कॉलेज की अगर हम कोटा की बात करते हैं जो कि DU में आता है, तो यहाँ पे जो जनरल रैंक होगी जिस पे आपको आराम से एडमिशन मिल सकता है वो 16,000 से लेकर 20,000 रैंक तक में आपको एडमिशन आराम से मिल जाएगा। इससे पहले के तो वो तो पॉसिबिलिटी है ही है। जनरल के बाद अगर आप मौलाना आज़ाद के कॉलेज के लिए ही ओबीसी कैटेगरी की बात करते हैं तो आपको 22,000 से 25,000 रैंक तक स्कोर करनी होगी। इस बार अगर आप एससी कैटेगरी की बात करते हैं तो 88,000 से लेकर 85,000 के आसपास तक अगर आपकी कहीं भी रैंक है, यानी कि 85,000 से 88,000 तक रैंक है तो आपको मिल जाएगा। एसटी कैटेगरी की अगर आप बात करते हैं तो एसटी कैटेगरी में वन लाख सेवेंटी सेवन थाउजेंड से लेकर वन लाख नाइन्टी थाउजेंड तक आपको आसानी से एडमिशन मिल जाएगा। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की अगर आप बात करते हैं तो 20,000 से लेकर 21,000 तक पिछली बार एक कट ऑफ रुक गई थी, तो 22,000 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कभी भी इस तरीके की उम्मीद ना रखें कि सडनली हमेशा मॉपअप राउंड में पीछे ही जाएगी कट ऑफ, कभी-कभी ऊपर भी चली जाती है, ये भी देखने में हमेशा रहा है। आईपी की अगर हम बात करते हैं तो आईपी के लिए जो जनरल कैटेगरी की जनरली कट ऑफ रही है वो 25,000 से 27,000, यानी कंपैरेटिवली थोड़ा हाई। ओबीसी कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं फिर तो वो जनरली हमारी 22,000 से सेम 25,000 या 26,000 के आसपास ही रहती है।
एससी कैटेगरी की अगर हम लोग बात करते हैं IP UNIVERSITY के लिए तो एक लाख पाँच हज़ार के आसपास तक आपकी रैंक है तो एडमिशन मिल सकता है। एसटी कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं तो one lakh eighty five thousand से लेकर टू लाख तक आपको, टू लाख फाइव थाउजेंड तक आपको एडमिशन ईजिली मिल सकता है, टू लाख फाइव थाउजेंड। उसके बाद अगर हम ये बात करते हैं कि भाई ई डब्ल्यू एस में क्या होगा, तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में भी तैंतीस हज़ार से लेकर छत्तीस हज़ार तक अगर आपकी रैंक है तो आपके सिलेक्शन होने के काफ़ी बेटर चांसेस रहते हैं। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to channel, keep supporting us.